दोस्तों, आज के इस Video में हम देखेंगे कि घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से किस प्रकार से इनकम सर्टिफिकेट यानी कि आय प्रमाण पत्र बनाते हैं, वो भी बिल्कुल आसानी के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों हमने आरटीपीएस का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर लिया है, इसका दोस्तों लिंक हमने Video के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहां से क्लिक करके आप नॉर्मली इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आने के बाद नॉर्मली आपको स्क्रॉल करना है, इसे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है सामान्य प्रशासन विभाग। जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, नॉर्मली इस प्लस के साइन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं तीन नंबर पे लिखा हुआ है आय प्रमाण पत्र का निर्गमन, तो यहाँ पे प्लस के साइन पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको टोटल यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिल रहा है। पहला ऑप्शन है अंचल स्तर यानी कि सीओ या फिर इसे हम आरओ लेवल बोलते हैं। इसके बाद दूसरा जो ऑप्शन है अनुमंडल स्तर यानी कि दोस्तों इसे हम एसडीओ लेवल बोलते हैं। इसके अलावा दोस्तों तीसरा ऑप्शन जो है वो है जिला स्तर यानी कि डीएम लेवल। तो चूंकि दोस्तों यहाँ पे आपको खास तौर पे ध्यान रखना है कि अगर आप फर्स्ट टाइम आय प्रमाण पत्र के लिए online अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अंचल स्तर का online अप्लाई करना होता है और ज़्यादातर जो यहाँ पे आपका आय प्रमाण पत्र यूज में आएगा वो सिर्फ और सिर्फ अंचल स्तर का ही आता है। तो नॉर्मली हमें बनाना है अंचल स्तर का, तो हम क्या करेंगे अंचल स्तर पे क्लिक करेंगे यानी कि सीओ लेवल पे क्लिक करते हैं। दोस्तों आपके सामने इसका एप्लीकेशन फॉर्म उभर के आ जाएगा, जिसे आपको बिल्कुल केयरफुली यहाँ पे फिलअप करना होगा। तो जैसा कि दोस्तों इसे हम स्क्रॉल कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है आवेदन का विवरण वाले सेक्शन में सबसे पहले लिंग को चूज करें। तो यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि अगर आप स्त्री के लिए बना रहे हैं तो स्त्री पे क्लिक करेंगे और पुरुष के लिए बना रहे हैं तो नॉर्मली यहाँ पे पुरुष को हम सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ से अभिवादन पे क्लिक करके यहाँ से सीरी पे हम नॉर्मली क्लिक कर लेंगे। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे। अब देख पा रहे हैं यहाँ पे बोला जा रहा है नेम ऑफ एप्लीकेंट। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि जिनके भी नाम से आप आय प्रमाण पत्र बना रहे हैं उनका क्या करना है, इंग्लिश में नाम आपको यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है आवेदक का नाम हिंदी में डालें। तो यहाँ पे दोस्तों खास तौर पे ध्यान रखेंगे जो भी नाम आप यहाँ पे इंग्लिश में लिखेंगे सेम टू सेम वही नाम आपको यहाँ पे हिंदी में टाइप कर देना है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे मैं ये भी बताऊंगा कि हिंदी में आपको किस प्रकार से टाइप करना है। इसके अलावा दोस्तों इसे हम स्क्रॉल कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं बोला जा रहा है फादर का नाम डालें। तो यहाँ पे आपको फादर का नाम इंग्लिश में डालना है यानी कि एप्लीकेंट के पिता का नाम यहाँ पे आपको इंग्लिश में टाइप करनी है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेंट के पिता का नाम हिंदी में टाइप करेंगे, साथ ही उनके माता का नाम यहाँ पे इंग्लिश में टाइप करना है। इसके अलावा उनके माता का नाम यहाँ पे आपको हिंदी में टाइप कर लेनी है। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं बोला जा रहा है नेम ऑफ हस्बैंड। तो चूंकि दोस्तों हम यहाँ पे पुरुष का बना रहे हैं तो हम क्या करेंगे हस्बैंड वाले सेक्शन को यहाँ पे नॉर्मली खाली छोड़ देंगे। यहाँ पे आपको डाटा भरने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। अगर आप स्त्री का बना रहे हैं, अगर उनका शादी हो चुका है फिर आपको यहाँ पे उनके पति का नाम डालना है, अन्यथा आप इसे खाली छोड़ सकते हैं। इसके बाद बोला जा रहा है आवेदक का मोबाइल संख्या डालें। तो यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि आपको कोई एक्टिव मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने से ये फ़ायदा होगा कि जैसे ही एप्लीकेशन फाइनल सबमिट हो जाएगा ऑटोमेटिक इनके रजिस्टर मोबाइल पे मैसेज आ जाएगा कि आपका आय प्रमाण पत्र online आवेदन हो चुका है। इसके बाद दोस्तों बोला जा रहा है ईमेल आईडी डालें, तो यहाँ पे आपको कोई एक ईमेल आईडी डाल देना है और ध्यान रखना है कि वो एक्टिव पीरियड में होना चाहिए। इससे क्या होता है कि जैसे ही आपका आय प्रमाण पत्र बन के तैयार होगा, ऑटोमेटिक बाय डिफ़ॉल्ट जो है उनके ईमेल आईडी पे इसका पीडीएफ यानी कि इसका सर्टिफिकेट बना करके भेज दिया जाता है। इसके बाद दोस्तों बोला जा रहा है पता डालें, तो यहाँ पे आपको पता भरना होगा, तो इसे हम स्क्रॉल कर लेते हैं। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले देख पा रहे हैं बोला जा रहा है राज्य सेलेक्ट करें, तो यहाँ पे क्लिक करके आपका कौन सा राज्य है वो राज्य यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। साथ ही अपना जिला यहाँ पे क्लिक करके सेलेक्ट करेंगे। इसके अलावा उनका कौन सा अनुमंडल है, सब डिवीज़न, वो चीज़ें सेलेक्ट करनी है। साथ ही उनका प्रखंड यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके अलावा स्थानीय निकाय के प्रकार वाले सेक्शन में यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि अगर वो ग्राम पंचायत से बिलोंग करते हैं तो ग्राम पंचायत पे क्लिक करेंगे, और अगर वो नगर निगम से बिलोंग करते हैं तो नॉर्मली यहाँ पे नगर निगम पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद स्क्रॉल करते हैं। अब दोस्तों बोला जा रहा है वार्ड नंबर डालें, तो यहाँ पे आपका जो भी वार्ड संख्या है वो संख्या यहाँ पे डालना है। साथ ही यहाँ पे आप अपने गांव का नाम लिखेंगे यानी कि विलेज का नाम। इसके अलावा पोस्ट ऑफिस का नाम यानी कि डाकघर कहाँ है वो यहाँ पे आपको टाइप करनी है। इसके अलावा जो भी थाना है आपका वो थाना यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। साथ ही आपका जो भी पिन कोड है वो पिन कोड यहाँ पे डालना है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं आवेदक का फोटो वाले सेक्शन में यहाँ पे आपको एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे आपको खास तौर पे ध्यान रखना है कि कोई एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो जो कि 30 केबी के आसपास का होना चाहिए और उसे यहाँ पे आपको अपलोड कर देनी है। इसके अलावा यहाँ पे देख पा रहे हैं बोला जा रहा है आधार संख्या डालें, तो यहाँ पे दोस्तों आपको खास तौर पे ध्यान रखना है कि यहाँ पे आपको आधार नंबर नहीं डालना है। अगर आप यहाँ पे आधार नंबर डालते हैं तो आपके आधार से लिंक जो मोबाइल होगा यानी कि जिस समय आप आधार कार्ड बनाए होंगे उस समय जो भी आपने मोबाइल नंबर दिया होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, तो वो ओटीपी यहाँ पे आपको डालना होगा। तो इस बात का खास ध्यान रखें, यहाँ पे आपको आधार नंबर बिल्कुल भी नहीं डालना है, इससे यहाँ पे कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला। इसके बाद स्क्रॉल करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं बोला जा रहा है पेशा सेलेक्ट करें, तो यहाँ पे पेशा पे क्लिक करके आप छात्र हैं या फिर किसान हैं या फिर जो भी चीज़ें हैं वो यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। इसके अलावा बोला जा रहा है आवेदन का उद्देश्य क्या है, तो यहाँ पे नॉर्मली आप फॉर्म भरने हेतु लिख सकते हैं इंग्लिश में। इसके अलावा दोस्तों लिखा हुआ है सरकारी सेवा से आय कितना है, तो यहाँ पे अगर आप सरकारी सेवा में अगर आप सर्विस कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको सरकारी से कितना इनकम है वो इनकम यहाँ पे शो करना है, अन्यथा यहाँ पे आप जीरो लिख देंगे। इसके अलावा बोला जा रहा है कृषि से आय, तो यहाँ पे अगर आप किसानी करते हैं तो यहाँ पे आपको कृषि से कितना इनकम हो रहा है वो टोटल इनकम यहाँ पे आपको लिखना है। इसके अलावा बोला जा रहा है व्यवसाय से आय, अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो उससे कितना इनकम हो रहा है वो इनकम यहाँ पे आपको डालना है, अन्यथा इसे आप खाली छोड़ सकते हैं। इसके अलावा बोला जा रहा है अन्य स्रोतों से आय, तो यहाँ पे अगर आपका कोई और इनकम का स्रोत है तो वो इनकम यहाँ पे शो करेंगे, अन्यथा जीरो यहाँ पे टाइप करेंगे। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं जो भी कैप्चा कोड आप देख पा रहे हैं वो same to same captcha code यहाँ पे आपको डालना है। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे जो देख पा रहे हैं प्रोसीड वाला बटन, नॉर्मली आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम सबसे पहले डाटा को फिल करते हैं, इसके बाद प्रोसीड करेंगे।
तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे हमने सारा डाटा को फिल कर लिया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, नीचे में जो देख पा रहे हैं प्रोसीड, इस पे हम क्लिक करेंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे फिर से एक नया टैब में ले जाएगा, तो यहाँ पे आपको थोड़ा इंतजार करना है। साथ ही दोस्तों यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि यहाँ पे आपको क्रोम ब्राउज़र नहीं, यानी कि यहाँ पे आपको फायरफॉक्स यानी कि मोजिला का जो फायरफॉक्स होता है इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है प्ले स्टोर से। इसके बाद आप online अप्लाई करें मोजिला फायरफॉक्स से तो ज़्यादा बेहतर होगा। यहाँ पे पेज भी बार बार कट बिल्कुल नहीं होगा। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक नया टैब उभर के आ चुका है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, नीचे में जो देख पा रहे हैं अटैच एनेक्सचर, इस पे हम नॉर्मली क्लिक कर देंगे। इसके अलावा दोस्तों अगर मान लीजिए कोई डाटा यहाँ पे गलत है तो नॉर्मली आप एडिट पे क्लिक करके फिर से आप डाटा को एडिट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों हमारा सारा डाटा सही है तो हम क्या करेंगे, नॉर्मली अटैच एनेक्सर पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं अटैच एनक्लोजर वाला डैशबोर्ड आपके सामने उभर के आ गया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं दस्तावेज वाले सेक्शन में, यहाँ पे नॉर्मली आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वो सारे दस्तावेज आपके सामने उभर के आ जाएंगे, जो कि आप इनमें से कोई एक दस्तावेज को यहाँ पे आपको अपलोड करना होगा। तो चूंकि दोस्तों हम आधार कार्ड अपलोड करेंगे तो आधार कार्ड पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ से ब्राउज जो देख पा रहे हैं इस पे क्लिक करके यहाँ से आधार कार्ड अपलोड कर देंगे। जैसा कि यहाँ पे हमने आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद सेव अनेक्सर पे क्लिक करेंगे। फिर से आपको थोड़ा इंतजार करना है, ये एक नया टैब में उभर के आएगा। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं फिर से नया टैब उभर के आ चुका है। यहाँ पे बोला जा रहा है सबमिट करने के लिए। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपका एप्लीकेशन फाइनल सबमिट हो जाएगा। तो चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपको थोड़ा इंतज़ार करना है। यहाँ पे इसका रिसिप्ट जनरेट होकर के आएगा। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं फाइनल सबमिट हो गया है। यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट नंबर दे दिया गया है और साथ ही यहाँ पे नीचे में जो देख पा रहे हैं एक्सपोर्ट टू पीडीएफ, इस पे क्लिक करके आप इस पीडीएफ को सेव करके रख लेंगे। तो चलिए हम एक्सपोर्ट टू पीडीएफ कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ से हम नॉर्मली इसे डाउनलोड कर लेते हैं। साथ ही देख पा रहे हैं यहाँ पे डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है, साथ ही डाउनलोड भी हो चुका है। अब इसे हम ओपन करके आपको दिखा देते हैं। इसके बाद ड्राइव पीडीएफ पे क्लिक करेंगे। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कुछ इस प्रकार से आपका रिसिप्ट जनरेट होगा। इसे आपको प्रिंट करके रख लेना है और यहाँ पे इसी रिसिप्ट नंबर से यहाँ पे जो दिया जाता है B I double C O करके यहाँ पे आवेदन संख्या, इसी संख्या से आप नॉर्मली अपना आय प्रमाण पत्र ठीक 10 से 12 दिनों के बाद आप डाउनलोड कर पाएंगे इसी वेबसाइट से, यानी कि सर्विस प्लस यानी कि आरटीपीएस का जो ऑफिशियल वेबसाइट है सर्विस प्लस, यहीं से आप नॉर्मली अपना आय प्रमाण पत्र डाउनलोड कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों मैं यहाँ पे बता दूं, अगर आप हिंदी में टाइप करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको गूगल इंडिक कीबोर्ड अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है और इसे इंस्टॉल जैसे ही आप करेंगे तो आपके कीबोर्ड में ऑटोमेटिक हिंदी फॉन्ट आ जाएगा। तो यहाँ से आप नॉर्मली टाइप कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी Quairy है तो प्लीज़ comment सेक्शन में ज़रूर comment करें। इसके अलावा दोस्तों एक चीज़ और बताना चाहूँगा, अगर मान लीजिए यहाँ पे बार बार एरर आ जाता है आपका online आवेदन करने से रिलेटेड, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि आपका जो टाइपिंग का स्पीड होना चाहिए वो थोड़ा स्पीड में आप यहाँ पे टाइप करेंगे तो यहाँ पे बिल्कुल भी एरर नहीं आएगा। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए चलना है कि यहाँ पे आपको दो चीज़ें बरतनी है, एक तो टाइपिंग का स्पीड बढ़ाना है, इसके अलावा आपको जो online अप्लाई करने वक्त जो ब्राउज़र आपको यूज करना है वो सिर्फ और सिर्फ मोजिला का फायरफॉक्स यूज़ करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। अगर आप online अप्लाई कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ मोबाइल से तो आपको फायरफॉक्स मोजिला यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों Video पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर करिए, क्योंकि इस प्रकार के Video बनाने में आपका एक लाइक बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है। और साथ ही दोस्तों कैसा लगा ये Video प्लीज़ comment सेक्शन में ज़रूर बताइए।